Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे black soil के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने आपको एलुवियल Soils के बारे में बताया था कि एलुवियल Soils क्या है, कहां है, कैसी है, सारी चीजें हमने डिस्कस करी। अब हम black soil पे एक नजर दौड़ाते हैं। सबसे पहला सवाल कि black soil कहां पाई जाती है, मैप पे भी यही आएगा, तो मैप पर ही देखते हैं black soil कहां पाई जाती है। ये देखो, तो अगर आप आइडेंटिफाई करोगे, ये वाला जो आपका बॉक्स है ये black soil को रिप्रेजेंट करता है, मतलब ऐसा लाइनिंग लाइनिंग वाला, ठीक है। तो अब ये black soil, ये पूरा आप डेक्कन प्लेटू की अगर बात करोगे, थोड़ा सा सेंट्रल इंडिया की अगर बात करोगे, ये वाला रीजन जो है महाराष्ट्र मध्य प्रदेश वाला, ये गुजरात का ये जो रीजन है, और फिर उसके अलावा ऐसे पैचेस जो है छोटे छोटे, तो ये रीजन जो है ये black soil को कवर करता है। बोलो हाँ, ठीक है, आप भी नोट कर लो, मैप में देख लो, विजुअलाइजेशन सबसे ज्यादा जरूरी है। ये एरिया black soil को कवर करता है। अगर देखें हम तो क्या लिखा है यहाँ पे, Black soil covers most of Deccan Plateau, which includes parts of Maharashtra, Madhya Pradesh, Gujarat, Andhra Pradesh and some parts of Tamil Nadu. इतना एरिया जो है ये ब्लैक Black Soil में फैला हुआ है। ये वाला जो पार्ट है ये पूरा black soil को कवर किए हुए है, ठीक है। ये black soil हो गई है। अब आगे क्या है, in the upper reaches of Godavari and the Krishna and the north western part of Deccan Plateau the black soil is very deep. अब यहां पे क्या कह रहे हैं, अपर रीचेस ऑफ गोदावरी, तो ये महाराष्ट्र वगैरह वाला ये जो रीजन है ना, यहां पे क्या है, यहां पे आपको ये देखने को मिल जाएगा north western part of Deccan Plateau. तो इधर नॉर्थ वेस्ट में अगर देख लोगे black soil बहुत गहरी है। अब देखो इसके पीछे कारण है, सारी चीजें ठीक है, नथिंग हैपेंस इन ब्लू, ऐसा कुछ भी हवा में नहीं हो रहा है। यहां पे कारण है, कारण क्या है कि आप अगर जियोलॉजिकल हिस्ट्री पे जाओगे इस चीज की तो समझ में आएगा कि black soil क्यों आई है यहां पे, क्योंकि वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था। वॉल्केनिक इरप्शन के बाद में जो लावा निकला, वो ला, लावा क्या होता है, यहाँ पे ठंडा हो जाता है, कूल डाउन होने के बाद में वो जो Soils है तो वो एक प्लेटू बन गया, और वो प्लेटू जो बना है पूरा का पूरा black soil से बना हुआ है। तो अब जैसे अगर आप देखोगे तो क्या है, एक्सीटू नहीं इंसीटू फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है, अंदर ही जमीन के अंदर ही इस Soil का फॉर्मेशन हुआ है। तो बहुत गहराई तक black soil देखने को मिलेगी, क्योंकि नीचे से जो पूरा डिप्रेशन था वो पूरा का पूरा black soil ने ही भरा है। तो काफी डीप, आ, आ, मतलब कह सकते हैं काफी डीप black soil है यहाँ पे, ठीक है। ये एरिया आइडेंटिफाई कर लिया आपने, ये ब्लैक, ये मत सोच लेना सर ये ब्लैक कलर दिख रहा तो ये black soil है, इंडेक्स पढ़ना सीख लेना अच्छे से, ठीक है। ये black soil के यहाँ पे इस तरह से लाइनिंग वाला जो पार्ट है ये black soil का है। अब आगे और क्या है, तो देखो अब टॉपिक सारे आपके एज सच कोई बहुत ज्यादा कंसेप्ट नहीं उसमें, लेकिन हम जहां पे बनेगा वहां समझते चलेंगे चीजों को। तो these soils are also known as regur soil और ब्लैक कॉटन soil. Black soil कहा जाता है, रिगुर Soils कहा जाता है, कॉटन Soils कहा जाता है। सिंपल सा कारण क्या है, कारण सिंपल सा ये है कि ये देख रहे हो ना आप, ये क्या है, ठीक है, ये कॉटन है। कॉटन जो आप कॉटन का शर्ट पहनते हो वो शर्ट ऐसे पेड़ पे नहीं लगते हैं, वो क्या होता है, कॉटन पहले लगती है ऐसी कॉटन बॉल, वो कॉटन बॉल से फिर थ्रेड बनता है, थ्रेड से क्या बनती है, एक क्लोथ पीस बनता है, उस क्लोथ पीस को स्टिच किया जाता है, आपका शर्ट बनता है, फिर आप पहनते हो। तो ये जो कॉटन है ना, कॉटन सबसे ज्यादा अच्छी तरह से कल्टीवेट कहां पे करते हैं, कल्टीवेट कहां पर होती है, तो वो होती है black soil में। black soil में कॉटन बहुत अच्छी तरह से ग्रो होता है। तो इस सेंस में आपको यह ध्यान रखना है कि black soil को क्या कहा जाता है, कॉटन सॉइल भी कहा जाता है, ध्यान रहेगा। तो these soils are also known as regur soil और black soil, black cotton soil. आगे क्या है, the black soils are generally clay, deep and impermeable. तीनों शब्द को समझो। क्लेई होती है, चिपचिपी होती है, पता है चिपचिपी कैसी होती है? एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, बहुत अच्छा है, करके देखना। बारिश जब हो जाएगी ना तो कहीं काली मिट्टी का अगर खेत हो तो वहां पे स्लीपर्स पहन के चले जाना। जाओगे आप स्लीपर्स पहन के 500 ग्राम की, उधर से लेके आओगे 5-5 किलो की स्लीपर्स। तो क्यों? क्योंकि जो black soil की जो कैरेक्टरिस्टिक है क्या है, वो बहुत, बहुत ज्यादा स्टिकी होती है, क्लेई होती है, क्लेई डीप एंड इम्परमिएबल, बहुत गहराई तक रहती है जहां पे भी है। जैसे हमने देखा तो ये पूरा जो पेनिनसुला पार्ट है वहां पे बहुत डीपली आपको एम्बेडेड black soil मिलेगी और उसके बाद में इम्परमिएबल है। इम्परमिएबल मतलब ऐसा है कि पानी ऐसा नहीं कि डाला तो एकदम सर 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 नीचे चले जाएगा, जैसे एरिड सॉइल में होता भी, एरिड सॉइल पढ़ेंगे आगे, तो एरिड सॉइल में क्या होता है कि आपने पानी डाला ना तो पानी नीचे की तरफ बहुत बहुत जल्दी परकोलेट कर जाता है, ये इम्परमिएबल है, ठीक है। तो ये आ गया समझ में आपको। फिर अगली चीज क्या है, they swell and become sticky when wet and shrink when dried. ये इसकी बहुत अच्छी कैरेक्टरिस्टिक है। इसे आप किससे रिलेट करना, इसे आप रिलेट करना जो आटा गूंदते ना उससे रिलेट करना। आटा गूंद लिया आपने तो आटा जब आप गूंदते हो तो जब वो गीला रहता है, हाइड्रेटेड फॉर्म में रहता है, तब क्या रहता है, वो स्टिकी हो जाता है, थोड़ा सा चिपकता है ना, गीला रहता है जब। फिर अगर आपने गूंद लिया, गूंद के 10-15 दिन बाहर धूप में रख दिया तो फिर क्या हो जाएगा, सूख जाएगा, तो उसमें क्रैक्स डेवलप हो जाएगी, ठीक। अपने रिस्क पे करना, घर में अगर आटा खराब करोगे तो पिटाई हो सकती है, बेलन पड़ सकता है, उस चीज की मैं जिम्मेदारी नहीं लेता हूं कोई, ठीक है। तो ये एक कैरेक्टरिस्टिक है, इस कैरेक्टरिस्टिक को समझना अच्छे से। सबसे पहली चीज तो क्या होती है कि वो फूल सी जाती है और स्टिकी हो जाती है। कब? जब वो गीली होती है। तो बारिश के समय में, बारिश के समय में अधिकतर ऐसा होता है कि जब जो काली मिट्टी के खेत होते हैं जहां पे लोग खेती करते हैं ना, तो वो लोग बारिश गिरने के पहले ही उसको पूरा अच्छी तरह से क्या करके रख लेते हैं, टिलिंग वगैरह करके रख लेते हैं, क्योंकि उन्हें पता है बारिश गिर जाएगी, उसके मतलब बारिश का पानी गिर जाएगा, उसके बाद में क्या है, उसके बाद में बड़ी दिक्कत होने वाली है, फिर वो चिपकेगी ट्रैक्टर में बैलों को, जिससे भी जैसे भी आप उसे टिलिंग करोगे, ठीक है। एंड श्रिंक when dried, तो ये तो आपने ऑब्जर्व किया होगा कि गर्मियों में आप ऐसे देखोगे तो जमीन फट जाती है, ठीक है, क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं। तो इसी सेंस में यहाँ पे जैसे आपकी बुक में क्या लिखा है, thus there occurs a kind of self ploughing. Self ploughing, ploughing मतलब क्या करना, आप प्लो करते हो ना ट्रैक्टर से, तो वो जो सेल्फ प्लोइंग हो रही है इस सॉइल में। अब प्लोइंग, सेल्फ प्लोइंग कैसे हो रही है सर, यहाँ पे कोई अपने आप जादू थोड़ी ना हो रहा है, सेल्फ प्लोइंग कैसे हो रही है, समझो इस चीज को। प्लोइंग का ऑब्जेक्टिव क्या होता है, क्यों करते हैं प्लोइंग, ठीक है सर ट्रैक्टर चलाना सीखते हैं, ट्रैक्टर चलाना ही सीखते हैं, प्लोइंग इसलिए करते हैं ताकि सॉइल क्या हो जाए, सॉइल में आप एक तरह से देखोगे चेंज शफलिंग हो जाए, शफलिंग के साथ साथ में एयर जो है, ऑक्सीजन जो है वो सॉइल में नीचे तक पेनिट्रेट कर सके, इसलिए प्लोइंग कर रहे हैं हम, ठीक है। सॉइल को सफल करने के लिए, ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए प्लोइंग कर रहे हो आप। अब क्या हो रहा है कि ये सेल्फ प्लोइंग कैसे हो रही है, देखो बारिश में तो क्या होगी, चिपक गई पूरी, टाइट हो गई, स्टिकी हो गई बहुत ज्यादा। गर्मियों में क्या होता है, पानी की कमी होती है तो ये फट जाती है इस तरह से, क्रैक्स डेवलप हो जाती है। अब क्रैक्स डेवलप हो गई तो अपने आप क्या चलेगी इसके अंदर, क्रैक्स डेवलप होने के कारण अपने आप इसके अंदर ऑक्सीजनेशन हो गया। फिर क्या हो जाएगा, बारिश गिर जाएगी तो वो वापस पैक हो जाएगी। तो वो अपने आप क्या करती रहती है, अपने आप कह सकते हो कि सेल्फ प्लोइंग कर रही है वो, इस सेंस में उसे ये कहा गया है। क्लियर हो गया ना, ये एक्सप्लेन कर दिया मैंने पॉइंट आपको, तो ये ध्यान रखना है आपको। Black soil के फीचर्स बताते चल रहा हूं मैं आपको। अब लास्ट में क्या लिखा है, जैसे यहां पे आप देखोगे तो black soil character of slow absorption, ठीक है, character of slow absorption and loss of moisture, ठीक है, the black soil retains the moisture for a very long time which helps the crops specially the rainfed ones to sustain even during dry season. ये समझो क्या कैरेक्टर देखने को मिलता है आपको कि ये मॉइस्चर को बहुत लंबे समय तक होल्ड करके रखती है। Black soil जो है, तो पानी गिरा ना तो पानी को क्या ऐसा नहीं कि इम्परमिएबल है, ऐसा नहीं पूरा नीचे चले जाएगा पानी, उसे होल्ड करके रखती है वो। अब होल्ड करके रखती है तो उसके चलते क्या है, उसके चलते ये लंबे समय तक मॉइस्चर बनाए रखेगी, पानी को होल्ड करके रखेगी। अच्छा एक चीज मैं बताता हूं कि क्या होता है, कुछ क्रॉप्स ऐसी रहती है जिन्हें ज्यादा पानी की जरूरत नहीं रहती है। उन क्रॉप्स को अगर आपने क्या कर दिया, उन क्रॉप्स को अगर आपने Black Soil में लगा दिया तो पॉसिबिलिटी ज्यादा ये है कि अगर ज्यादा बारिश हो गई तो आपकी क्रॉप्स खराब हो जाएगी। तो क्यों? क्योंकि ये जो Black Soil है ये पानी को होल्ड करके रखती है, पानी की कमी नहीं होने देती है। और जिन एरियाज में पानी की कमी है वहां पे Black Soil अगर है तो खेती अच्छे से हो पाती है, ठीक। तो which helps the crops specially the rain fed one to sustain even during dry season. तो ड्राई सीजन में भी क्या है, थोड़ा सा भी पानी मिल जाता है ना, जैसे जो राबी क्रॉप्स होती है, जो विंटर क्रॉप्स होती है, तो अगर मान लो डेक्कन प्लेटू में बारिश नहीं हो रही है, जो रिट्रीटिंग मानसून आ रहा है वो भी, वो रिट्रीटिंग कह रहा हूं, जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस हो रही हैं, वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस अगर डेक्कन प्लेटू तक पानी नहीं भी पहुंचा रही है ना, तो भी विंटर वाले टाइम पीरियड में, विंटर सीजन में क्या हो रहा है कि डेक्कन प्लेटू वाली जो क्रॉप्स है वो सर्वाइव कर जाती है, क्योंकि Black Soil का नेचर वैसा है कि वो लंबे समय तक मॉइस्चर को होल्ड करके रख पाती है, पानी को होल्ड करके रख पाती है। ये हो गया Black Soil की कहानी। तो अब और आगे अगर जैसे देखें हम इसमें, तो केमिकली अगर देखें कैसी बनी हुई है, मतलब उसका कौन कौन से उसमें मिनरल कंटेंट क्या है, तो the black soil are rich in lime, iron, magnesia and alumina. तो यहां पे आपको ये समझना होगा कि इसका केमिकल कंपोजिशन क्या है, कि इसमें लाइम, आयरन, मैग्नीशिया, एल्यूमिनिया ये सब कुछ मिल जाएगा आपको। तो बहुत सारे मिनरल कंटेंट्स हैं। They also contain potash, potash भी रहता है, बस कमी किस चीज की है, फॉस्फोरस की। तो फॉस्फोरस, नाइट्रोजन है, ऑर्गेनिक मैटर्स। तो ऑर्गेनिक मैटर्स उतना ज्यादा नहीं रहते जितना एलुवियल में रहते हैं, एलुवियल सब दूर से लेके आती है सारी जगह से, ठीक। ये हो गया। अब लास्ट में क्या है, the colour of soil ranges from deep black to grey. तो ब्लैक का मतलब ऐसा नहीं एकदम कि काले स्याह वाले होना है, ठीक है। तो डीप ब्लैक से ग्रे के बीच में वेरी करता रहता है इसका कलर। तो the colour of soil ranges from deep black to grey. So this was all about black soil. Black soil हमने पूरी डिस्कस कर ली है। आशा करता हूं आपको सारी चीजें समझ में आ गई हैं, Black Soil से जुड़ी हुई आ, सारा कंटेंट समझ में आ गया है। Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में अवेलेबल है। इन वीडियो लेक्चर्स को आप हमारे यूट्यूब चैनल पर और वेबसाइट पर दोनों ही जगह देख सकते हैं। सबसे मजेदार बात क्या है कि सारी चीजें, सारे video lectures free of cost available हैं। जी हाँ, अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं Next Video में अगले टॉपिक के साथ में, अगली सॉइल के साथ में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.